हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study zone में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि NMDC लिमिटेड की आप फॉर्म को कैसे स्टेप बाय स्टेप अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों NMDC की जो है फॉर्म की Notification कल जारी कर दी गई थी और मैंने आपको Notification के माध्यम से आपकी एलिजिबिलिटी कैटेगरी या पोस्ट, नंबर ऑफ पोस्ट, किस कैटेगरी के अंदर कितनी पोस्ट है उसके बारे में मैंने आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी थी। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जो NMDC लिमिटेड की है उसको आपको फॉर्म को कैसे स्टेप बाय स्टेप फिल करना है, कौन से डॉक्यूमेंट के फॉर्मेट रहनी चाहिए और जो आपकी फ़ोटो की बैकग्राउंड क्या रहनी चाहिए, इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं। आपकी फ़ोटो कितनी केबी की, कितनी सिग्नेचर, कितनी केबी की सिग्नेचर रहनी चाहिए, इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों आप सभी को इस फॉर्म को फिल करने के लिए इसके ऑफिशियल वेबसाइट जो है गूगल पे आपको सर्च करना पड़ेगा। NMDC लिमिटेड लिखते ही दोस्तों आपके सामने पहला जो है ऑप्शन आ जाएगा और इस ऑप्शन पर आप जो है क्लिक करते ही उस लिंक पर आप यहाँ पर सेक्शन में आ जाएंगे। वैसे तो डिस्क्रिप्शन में आपको Notification link और Apply link दोनों ही रहने वाला है, आप वहाँ से भी क्लिक कर कर आप डायरेक्ट आ सकते हैं। तो अब चलिए बात कर लेते हैं कि जो NMDC लिमिटेड की है उसकी फॉर्म को आपको कैसे स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करना है, इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन हम आपको बताते हैं। स्किप मत करिएगा, क्योंकि स्किप करेंगे तो आप नहीं जान पाएंगे कि आपको इसकी प्रोसेस क्या है, कैसे आपको इसमें फॉर्म फिलअप करना है स्टेप बाय स्टेप, इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले कहना चाहते हैं कि जिन कैंडिडेट ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जिस ग्रुप पर शेयर करना है जरूर शेयर कर दीजिएगा। और साथ ही दोस्तों डिस्क्रिप्शन के डब्बे में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से ज्वाइन हो जाइएगा। जैसे ही दोस्तों इसकी जो है एग्ज़ाम डेट या रिजल्ट, एग्ज़ाम डेट या एडमिट कार्ड को लेकर कोई भी नोटिस आता है तो सबसे पहले आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और हमारे फेसबुक पेज पे भी आपको मिल जाएगा और हमारे जो है यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि वीडियो के माध्यम से आपको वो भी अपडेट मिल जाएगा। तो बिना समय गंवाए हुए अब चलिए इसकी अप्लाई online link स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल पर लिखना है NMDC Ltd लिखने के बाद जो है पहला सेक्शन पर आपको क्लिक करना है गूगल के अंदर। जो क्लिक करते ही आप इस पेज के अंदर जो है आ जाएंगे। इस पेज के अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं कि काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे हैं। दोस्तों कोई भी आपको ऐसा नहीं बताएगा कि आप जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर ये लिंक आपको कहाँ प्रोवाइड करा जाती है। जाके काफ़ी जो है कह देते हैं कि डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, आप वहां से ज्वाइन हो जाइए। पर दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको जो ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू बताऊंगा कि आप इस पर कैसे स्टेप बाय स्टेप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले आ जाना है।
यहाँ पर आके दोस्तों आपको जो है क्लिक करना है कैरियर पर। यहाँ पर दोस्तों कैरियर पर आके क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा नया इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं कि न्यू का सेक्शन का यहाँ पर जो ऑप्शन आ रहा है, जहाँ पर कहा जा रहा है कि एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन तीन दो हज़ार बीस for recruitment executive training through GATE 2021, click the complete notification and apply online form. यहाँ पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने जो है एक नया पेज खुलकर आ जाएगा। तो चलिए यहाँ पर दोस्तों हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी जो है खुलकर आ चुकी है वो डिटेल्स। और यहाँ पर जो है आपको व्यू एडवर्टाइजिंग करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। और जो लास्ट डेट बतलाई जा रही है कि इक्कीस तीन दो हज़ार इक्कीस, यानी कि दोस्तों इक्कीस तीन आप सभी के पास लगभग 18 या 19 दिन बचे हुए हैं इस फॉर्म को फिल करने के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों लॉगिन का प्रोसेस है। यहाँ पर फ्रेशर कैंडिडेट जो पहली बार इसमें भर रहे हैं वो इस पर क्लिक करेंगे और जो इसके फॉर्म या इसकी रिक्वायरमेंट की जो पहले से भी भर चुके हैं वो डायरेक्ट यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ जो है ईमेल आईडी, अपनी पोस्ट और पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालने के बाद आप जो है सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। पर दोस्तों हम आपको शुरुआत से रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस से बताने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो फ्रेशर कैंडिडेट के लिए है वहाँ पर दोस्तों आपको बताते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ गया। यहाँ पर दोस्तों ऐसा इंटरफेस आ गया है जिस पर लिखा हुआ है NMDC limited. और यहाँ पर सबसे पहले पूछा जा रहा है कि आपकी नेम, कैंडिडेट का नाम क्या है जो कैंडिडेट इसको भरना चाहते हैं, और वो नाम आपके मैट्रिक के सर्टिफिकेट पे जो नाम है वही नाम को आपको यहाँ पर मेंशन करना है। और जो डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ क्या है आपको यहाँ पर मेंशन करना है। वो भी टेंथ के मार्कशीट पे आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वही डेट ऑफ बर्थ आप एग्जैक्टली डालेंगे। अगर अगेन अगर मिस करते हैं या आपको कोई भी चूक होती है तो आपको उस रजिस्ट्रेशन को वैलिड नहीं माना जाएगा, क्योंकि दोस्तों जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे या डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे तो उस समय आपकी डेट ऑफ बर्थ अगर अलग रहती है तो आपकी जो है फॉर्म को डिसक्वालीफाइड कर दिया जाएगा यहाँ पर दोस्तों। इसलिए दोस्तों टेंथ के मार्कशीट पर आपकी जो है डेट ऑफ बर्थ भी रहेगी। और यहाँ से दोस्तों re enter your date of birth, यहाँ से आपको फिर री इंटर डेट, मंथ और ईयर यहाँ करना है। और यहाँ से आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट का यहाँ पर नाम देना है। किस डिसिप्लिन के अंदर जो है आप यहाँ पर भर रहे हैं वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है।
और साथ ही दोस्तों आपकी ईमेल आईडी, जो ईमेल आईडी से आप हमारी यूट्यूब चैनल की वीडियोस देख रहे हैं, study zone की वीडियो देख रहे हैं, उसी मोबाइल के अंदर आपके साथ जो है जीमेल खोलिएगा तो आपकी ईमेल आईडी होगी। यहाँ पर दोस्तों आपको ईमेल आईडी में स्टडी लिखना है, डोमेन यहाँ पर है और यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है कि कौन सी है, याहू है या जीमेल है या ईमेल है या हॉटमेल है, जो भी है उसे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर री इंटर आपसे फिर पूछा जा रहा है, तो आपको इसमें आपको study zone at the rate Gmail dot com यहाँ पर लिखना है। और साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर चार डिजिट का पासवर्ड बताना है। जैसे मान लीजिए कोई पिन ही बना सकते हैं, उस तरह से आपको कोई पिन बनाना है। और यहाँ पर आपको जो है मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी इसकी ये गाइडलाइंस है, इसको आप पूरी तरह से पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद दोस्तों इस पर कहा जा रहा है कि you can not edit and modify large scale, इसलिए दोस्तों आप इस रजिस्ट्रेशन को पूरी प्रॉपरली देखकर समझकर इस फॉर्म को पूरी बढ़िया से अप्लाई करेंगे, क्योंकि किसी तरह की गलती जो है इस पर जो है आगे नहीं की जाएगी। तो यहाँ से पोस्ट सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से जिस पोस्ट जिस कैटेगरी के लिए आते हैं उस कैटेगरी में आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको पढ़ लेना है और यहाँ पर यस की प्रोसेस कर कर और जो है आपको यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। सबमिट वाले बटन पर क्लिक करते ही जो है आपके मोबाइल नंबर पर या आपकी ईमेल पर एक मैसेज आएगा NHMDC की तरफ से, जिसमें आपकी जो है रजिस्ट्रेशन लॉगिन, लॉगिन आईडी और पासवर्ड रहेगी। पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों आपकी जो है आगे की प्रोसेस है वो कैसे है, इसके बारे में हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं कि कौन से डॉक्यूमेंट, क्या पर्सनल डिटेल्स, क्या क्वालिफिकेशन और कितनी छूट मिल रही है, इसके बारे में सब अकॉर्डिंग प्रॉपरली इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो बने रहिएगा हमारे YouTube channel study zone के साथ, क्योंकि दोस्तों रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस आपको मैंने बता दिया है, इसी तरह से आपकी फॉर्म फिलअप की प्रोसेस है मैं आपको बताने वाला हूं। क्योंकि दोस्तों रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस के बाद कम से कम आपके ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर पर दो घंटे इसकी लॉगिन आईडी और पासवर्ड आने में लगते हैं, क्योंकि दोस्तों पूरी तरह से वेरीफाई होने के बाद ही जो है NHDC जो है लिमिटेड वो आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे वो वैलिड रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड भेजता है। उस पासवर्ड को आपको दो घंटे के बाद प्राप्त करने के बाद जो है आपकी आगे की प्रोसेस होगी। यहाँ तक कि जो प्रोसेस थी आपकी रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस थी कि आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, NMDC limited में मैंने आपको बता दिया, क्योंकि दोस्तों जैसे ही हमारे पास लॉगिन या पासवर्ड आती है तो हम आपको आगे की प्रोसेस में बताएंगे कि आपको कैसे आगे की प्रोसेस में स्टेप बाय स्टेप इस फॉर्म को फिल करना है। तो बने रहिएगा हमारे यूट्यूब चैनल पर आगे की प्रोसेस देखने के लिए। हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जिस ग्रुप पर शेयर करना है ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद। फिर भी अगर किसी तरह का क्यूरीज या कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट के माध्यम से ज़रूर पूछिएगा। हर एक स्टेप को आपको अलग से डिफाइन किया जाएगा। पाँच मिनट के अंदर हमारे टीम की तरफ से आपको कमेंट का रिप्लाई मिलेगा। दोस्तों बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ और सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।